दोस्तों, आज है फर्स्ट नवंबर 2022 मार्केट के अंदर आज फिर से हमें भारी भरकम रिकवरी देखने को मिला, जहां पे निफ्टी फिफ्टी क्लोजिंग दिया 18,145 पॉइंट पे, लगभग 0.74% तेजी के साथ। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर जिसका आज क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ और इसका इंपैक्ट जो है आपको कल जब बाजार ओपन होगा आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा। अब चलिए एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे वरुण बेवरेज लिमिटेड यानी वीवीएल। आज ड्यूरिंग मार्केट पे कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ और शेयर ऑलमोस्ट पाँच परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। आपको तो मालूम ही होगा, लगातार जब शेयर हज़ार नौ सौ पचास लेवल पे ट्रेड करा था कुछ टाइम पहले ही, लगातार मैं आपको बाई करने का रिकमेंड भी दिया था। अब चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि कंपनी का इस बार रिजल्ट कैसा आया है और उसके साथ साथ क्या आपको इमीडिएटली इन्वेस्ट करना चाहिए इसके अंदर या आपको अभी वेट करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले ये राइट साइड कॉर्नर पे आप देख सकते हो सितंबर 2022 का रिजल्ट। तो सेल्स की अगर हम बात करें वो दोस्तों हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे गिरावट देखने को मिला, जहाँ पे जून क्वार्टर पे आया था टोटल 4,955 करोड़ का टोटल रेवेन्यू। इस बार थोड़ा गिरावट हुआ, 3,177 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर पाया कंपनी ने, जो कि ईयर ऑन ईयर पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया जंप देखने को मिला। नेक्स्ट अगर हम बात करें मार्जिन, तो देखिए मार्जिन के अंदर ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा जंप आया। लास्ट ईयर पे था 21% का मार्जिन, इस बार 22% का हो चुका है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें 25 से 22 तक पहुंच चुका है। अब देखिए मार्केट कैसे रिएक्ट करेगा। अच्छा रिजल्ट होने के बाद भी कभी कभार हमने देखा कि शेयर पिट जाता है, कभी कभार खराब रिजल्ट करने के बाद भी शेयर चल जाता है। तो देखिए वरुण बेवरेज अगर हम बात करें तो थोड़ा मिक्स टाइप का आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, जहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे गिरावट हुआ बट ईयर ऑन ईयर पे हमें तेज़ी भी देखने को मिला, जहाँ पे इस क्वार्टर में मतलब सितंबर 2022 में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है 511 करोड़ रुपए। वही लास्ट ईयर की बात करें 350 करोड़ का कंपनी नेट प्रॉफिट जनरेट किया था, यानी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी बढ़िया आया। बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा आधा हो चुका है, मतलब मोर देन 50% की गिरावट हमें क्वार्टरली नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिला। तो ये हो गया दोस्तों अल्टीमेटली आपका वरुण बेवरेज का रिजल्ट। अब बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स, ध्यान से समझना। वरुण बेवरेज का जो बिजनेस है वो बेसिकली कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह, सॉफ्ट ड्रिंक्स वगैरह जो कि कंपनी बेचते हैं, ठीक है। पेप्सिको का जो कि कंप्लीटली आप बोल सकते हो इंडिया के अंदर फ्रेंचाइजी लेके रखा। अब देखिए इंडिया के अंदर विंटर, विंटर के समय इसके पहले भी हमने देखा था कि शेयर के अंदर कोई खास मूवमेंट देखने को नहीं मिलता, क्योंकि कंपनी का जो सेल्स है वो काफ़ी हद तक डाउन हो जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली आप खुद स्टडी करके देखिए कि आप विंटर में ज़्यादा सॉफ्ट ड्रिंक्स या पे कंज्यूम करते हैं या समर पे, तो सिंपल आपको पता चल जाएगा। तो लास्ट ईयर भी हमने देखा था, जिस वजह से आप देखिए दिसंबर जनवरी पे शेयर एकदम फ्लैट था, थोड़ा बहुत कमजोरी या थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन फेज, बट अल्टीमेटली जनवरी के बाद से ही शेयर के अंदर फिर से मोमेंटम जनरेट होता है, ठीक है। जैसे जैसे विंटर हटने लगता है, ठीक सेम टू सेम सिचुएशन हर साल हमने देखा, वही दिसंबर जनवरी से शेयर के अंदर थोड़ा थोड़ा कमजोरी, थोड़ा थोड़ा कंसोलिडेशन फेज देखने को मिलता।
अब जैसे ही शेयर के अंदर थोड़ा बहुत कमजोरी होगा उस टाइम पर, दिसंबर जनवरी की मैं बात कर रहा हूँ, तब जाके आप इन्वेस्ट करना। अभी मैं आपको बोलूँगा अगर आपने पहले इन्वेस्ट किया तो होल्ड करें, अगर नहीं इन्वेस्ट किया अभी थोड़ा सा वेट करके बाद में इन्वेस्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट शेयर दोस्तों हमारी लिस्ट में लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड, जो कि कंस्ट्रक्शन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी। आज लार्सन एंड टुब्रो का भी क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ। चलिए सबसे पहले मैं आपको रिजल्ट के ऊपर लेके चलता हूँ। तो चलिए आ चुका है। तो सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट राइट साइड कॉर्नर पे, जैसे कि आप, आप देख सकते हो, कंपनी का जो सेल्स है उसके अंदर काफ़ी भारी भरकम हमें जंप देखने को मिला, जो कि लास्ट ईयर पे हुआ था। कंपनी का टोटल इनकम चौंतीस हज़ार सात सौ तिहत्तर करोड़ रुपए, इस बार बढ़ के बयालीस हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। जो कि इसके पहले भी मैं बार बार आप सभी को बोला था कि इंडिया जैसे दोस्तों ग्रोइंग कंट्रीज, डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर बहुत बड़े बड़े आज की डेट पे इन्वेस्ट हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर यहाँ पे काम भी कर रहा है, और कंपनी दोस्तों टॉप कंपनी होने के नाते अपने सेक्टर का कंपनी को बड़े बड़े प्रोजेक्ट भी यहाँ पे मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी काफ़ी बढ़िया हमें जंप देखने को मिला टोटल रेवेन्यू के अंदर। बात यह है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो कि मार्जिन है उसके अंदर काफ़ी ड्रॉप देखने को मिला। लास्ट ईयर पे कंपनी का मार्जिन था ऑलमोस्ट सिक्सटीन परसेंट, इस बार देखिए कम होके हो चुका है ग्यारह परसेंट, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे एकदम एकदम फ्लैट है, मतलब लास्ट क्वार्टर में भी इलेवन परसेंट था, अभी भी इलेवन परसेंट ही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो क्योंकि देखिए कंपनी का रेवेन्यू के अंदर मैसिव जंप देखने को मिला तो मार्जिन थोड़ा बहुत हमें गिरावट भी हुआ, तो उसका इंपैक्ट आपको नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को नहीं मिला। बट अल्टीमेटली अगर देखा जाए मार्जिन के अंदर थोड़ा बहुत ड्रॉप हुआ है और रिजल्ट दोस्तों आज आफ्टर मार्केट आउट हुआ तो इसका इंपैक्ट आपको कल जब बाजार ओपन होगा डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। तो कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है दो हज़ार सात सौ पचासी करोड़ रुपए, जो कि ईयर ऑन ईयर पे भी बढ़िया जंप और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे भी बढ़िया जंप देखने को मिला। शेयर देखिए अपना ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड करा है, तो यहाँ पे मैं आपको स्ट्रिक्टली मना करूँगा अभी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ टाइम पहले सबको बोला भी था शेयर्स टू बाई टुमारो पे कि जब शेयर अठारह सौ सत्रह सौ के आसपास पहुंच गया था, कुछ महीने की बात है, ज़्यादा पुरानी बात नहीं, आप देख सकते हो शेयर कुछ टाइम पहले ही देखिए चौदह सौ पंद्रह सौ तक भी पहुंच गया था, इवन मई जून के टाइम में जब गिरावट, उसके बाद देखिए धीरे धीरे शेयर सत्रह सौ अठारह सौ पे आज की रेट पे कहाँ से कहाँ पहुँच गया। तो कंपनी अच्छी कंपनी है, बट फिलहाल बाई करने का जो लेवल्स है वो अभी नहीं है, अभी थोड़ा सा रुक जाइए, शेयर के अंदर कैसा इंपैक्ट आता है कल पहले चेक कीजिए, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों L I C housing finance. L I C housing finance बहुत शानदार एक एन बी एफ सी कंपनी, आज कंपनी का जो कि क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट हुआ। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले क्वार्टर टू का रिजल्ट कैसा आया है। तो देखिए यहाँ पे सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट जो कि, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे रेवेन्यू के अंदर गिरावट देखने को मिला। लास्ट क्वार्टर में था पाँच हज़ार दो सौ छियानवे करोड़ का टोटल रेवेन्यू, इस बार पाँच हज़ार छियानवे करोड़ का हो चुका है, मतलब दो सौ करोड़ के आसपास हमें घाटा देखने को मिला। और लास्ट ईयर के साथ अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जंप देखने को मिला। मार्जिन की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्जिन के अंदर इंक्रीज देखने को मिला, सात परसेंट से बढ़ के आठ परसेंट हो चुका, but quarter on quarter basis पे अगर हम बात करें बाईस परसेंट से गिर के आठ परसेंट पे पहुंच चुका है। नेक्स्ट अगर हम बात करें नीचे नेट प्रॉफिट, तो क्योंकि देखिए कंपनी का जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे मार्जिन काफ़ी कम हो चुका है, उसके साथ साथ हमने देखा कि टोटल रेवेन्यू भी काफ़ी कम हुआ, जिस वजह से ईयर ऑन ईयर पे तो कंपनी का रिजल्ट के अंदर कोई बहुत बड़ा मतलब यहाँ पे आप बोल सकते हो कि गिरावट नहीं बल्कि तेज़ी देखने को मिला, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे काफ़ी हद तक हमें गिरावट देखने को मिला। मतलब जहाँ पे नौ करोड़ का नेट प्रॉफिट पहुंच गया था लास्ट क्वार्टर में, वो इस बार गिर के 311 करोड़ तक पहुंच चुका। तो दोस्तों आपको कैसा लगा रिजल्ट डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में बताना। अब चलिए बात करेंगे नेक्स्ट एंड इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों आईटी सेक्टर का टेक महिंद्रा के ऊपर। टेक महिंद्रा इस बार uh, जो कि DIVIDEND भी डिक्लेयर किया अपने शेयर होल्डर के लिए। चलिए सबसे पहले मैं आपको DIVIDEND दिखाता हूँ, उसके बाद हम बात करेंगे कैसा रिजल्ट आउट यहाँ पे हुआ है। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो 360% का जो कि special interim dividend company declare किया, कितने रुपए का, चलिए नीचे चल के देख लेते हैं। तो बेसिकली जैसे कि आपको मालूम है कि DIVIDEND हमेशा फेस वैल्यू के ऊपर पे किया जाता है, तो बहुत लोगों को नहीं मालूम DIVIDEND जो कि DIVIDEND हमेशा फेस वैल्यू के ऊपर पे किया जाता है। टेक महिंद्रा जो शेयर है पाँच रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर, तो अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल अठारह रुपये का DIVIDEND, मतलब एक शेयर के अगेंस्ट में आपको अठारह रुपये का DIVIDEND मिलेगा, यानी पाँच रुपये इसका फेस वैल्यू है, यानी अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल 360% का DIVIDEND कंपनी यहाँ पे डिक्लेयर किया। तो काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे आई थिंक DIVIDEND दिया है, अठारह अठारह रुपये का DIVIDEND. तो उसका रिकॉर्ड डेट है कंपनी फिक्स्ड का टेंथ नवंबर को, मतलब नाइन्थ नवंबर इसका एक्स डेट है। आप अगर एट नवंबर या तो उसके पहले इस कंपनी का शेयर यहाँ पे परचेस करते हो तभी जाके आप ये अठारह रुपये के DIVIDEND पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन पाएंगे। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कंपनी का रिजल्ट कैसा आउट हुआ। तो देखिए कंपनी का रिजल्ट इस बार थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटेड किया, क्योंकि ऑब्वियसली आईटी सेक्टर का रिजल्ट इसके पहले भी हमने देखा था कि थोड़ा बहुत हमें Infosys wipro को उठा लीजिए तो ठीक है, थोड़ा बहुत हमें कमजोरी देखने को मिला था, एच के अंदर भी देखने को मिला था। तो टोटल कंपनी का जो रेवेन्यू आउट हुआ, यहाँ पे रेवेन्यू आया है तेरह हज़ार एक सौ तीस करोड़ रुपये, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे अच्छी बात है, दोनों ही केस में काफ़ी जंप देखने को मिला। बात यह है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो मार्जिन है उसके अंदर काफ़ी गिरावट भी हुआ, 18% लास्ट ईयर था, इस बार रिड्यूस होकर 15% तक पहुंच चुका, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो एकदम पैरेलल है, मतलब सेम है। अ, तो इसका इंपैक्ट आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो कि नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिल गया। जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट ईयर पे कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था तेरह सौ इकतालीस करोड़ रुपए, इस बार गिर के ऑलमोस्ट तेरह सौ करोड़ के आसपास पहुंच चुका, मतलब एक हज़ार दो सौ निन्यानवे करोड़ रुपए, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे थोड़ा बहुत हमें जंप देखने को मिला। ये हो गया अल्टीमेटली टेक महिंद्रा का रिजल्ट। तो यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा अभी शेयर के अंदर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो किसी जैसे कि इसके पहले भी आपको मैं कहा था कि अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो आप TCS या तो Infosys की तरफ जा सकते हो आईटी सेक्टर में अगर आपको इन्वेस्ट करना है। बाकी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है टेक महिंद्रा का तो उस केस में होल्ड करें, कंपनी खराब कंपनी भी नहीं है। और लास्ट एंड फाइनल शेयर दोस्तों हमारी लिस्ट में चलेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो कल दोस्तों यानी सेकेंड नवंबर को रिलैक्सो फुटवेयर, फुटवेयर सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी, इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट आउट होगा। तो जैसे कि आज की डेट पे भी मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ, कल भी अपडेट दिया था, तो कल मतलब टुमारो भी अपडेट आपको दे दूंगा। साथ ही साथ और भी बहुत सारी कंपनीज का रिजल्ट आउट होगा, उसका भी अपडेट दे दूंगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, पास में बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। तो वीडियो को फिलहाल यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।